भाई कांगर, डॉक्तर दर्शिता बेंशा, अनिश्री रमेश भाई तिलाडा धनेवाद, हवे माननी प्रधानमंत्री शीनू स्वागत करशे, श्री विनोच चावडा ने साथे जोडाशे, श्री रमेश भाई धडुक, श्री केसरी देव सी जाला, श्री मती गीता बाचाडेचा, श्री जैज भाई रादड़्या, श्री दुरलपजी भाई देथर्या, श्री महेंद्र भाई पाडलिया, धन्यवाद, हवे श्री भूपत भाई बोदर प्रमुक पंचायत राजकोट अने राजकोट ना मेयर श्री प्रदीब भाई डव मानीने प्रधानमंत्री श्री नू स्वागत करशे, अभिवादन करशे, अपो, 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 अपो. श्री प्रदिब भाई दाव अने साथे जोड़ाशे श्री भूपत भाई बोधर, जिला पंचाइट प्रमोक, श्री मती बीना बेन आचार्य, श्री प्रकाश भाई सोनी, श्री मुकेश भाई दोशी, श्री अश्विन भाई मोलिया, अने दॉक्टर माधव दवे, साथे श् लाना विविद्पदादी कारियों मानिने प्रधानमंत्री श्री नू हर्श भर्ष स्वागत करशे, श्री धवल भाई दवे, श्री अलपेश भाई धोलरिया, श्री नरेंद्र सी जाडेचा, श्री हरेश भाई हेरभा अने श्री रवी भाई मांकडिया。 सर्वे नो खूब खूब धन्यवाद हवे आपना गुजरात राजिना माननिय उद्ध्योग मंत्री श्री बढवन सी राजपूत ने ते ओना स्वागत संबोधन माटे नम्र निवेदन करिये शिये आजनी गडिये आपना बदाद माटे कितियासी गडिचे सवराश पन्थक मां अजे करणो रूपियाना लोकापन धवाना जे त्यारे आपनी वच्चे उपस्तित यवा अनेक देशोना सर्वत एवड मेरवनार नया भारतना रचेता समगल विश्व मां जेनो डंको वागे छे इवा अपना सवनाय रुदे समराच इवा भारतना लोक लाडिडा असस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्रभाई मोदी साहे गुजरात राजिना मक्कम अने प्रयमार इवा मुख्यमंत्री भोपेंद्रभाई पटेल साहे नागरिय उड्यान मंत्री जोतिराजी सिंधिया साहे राजिना पुर्व मुख्यमंत्री विजयवेर उपानी साहे पुर्व राजपाल अधनियम वजुबाई वारा साहे भारतिय जनता पाटिना प्रमोप अने संचत चब्या श्री सियार पाटिल साहे मारा साथी मंत्री मुरब्विशी रागवजी भाई, मंत्री श्री कुहर जी भाई, मंत्री श्री भाई गुज्रात राजिना मक्कम अने प्रेमार इवा मुख्यमंत्री पोपेंद्रबै पटेल साहे नागिरिय उड्यान मंत्री जोतिराजी सिंधिया साहे राजिना पुर्व मुख्यमंत्री विजयवे रुपानी साहे पुर्व राजपाल अधनियम वजुबाई वारा साहेब भारतिय जनता पाटिना प्रमोक अने संचत चब्य श्री सियार पाटिल साहेब मारा साथी मंत्री मुरब्वी स्री रागव जी भाई, मंत्री स्री कुमर जी भाई, मंत्री स्री भानु बेन अने अपड़ा तमान संचत्चब्यों संचत्चब्यों स्री मोहन भाई, स्री राम भाई, स्री विनोध भाई, स्री रमेश भाई, स्री केश्री स्री जी उपस्तित सर्व धरसभ्यस्रियों जिल्ला पंचायत अने महानगरपाली काना सर्व पदा अधिकारियों अधिकारी गान मेहमानों राजकोट ना आगने उपस्तित तमाम भाहियों बैनों तथा प्रेश्मित्र ना मित्रों अपड़ा वड़ा प्रदान नियक विशेश खास्यत छे के येनू खात मुरत करे येनू जो लोकापन करे आजे वड़ा प्रदान आजे राजकोट खाते चौट्सो पाच करोड रुपयाना खर्चे तया थेलू अति आधूनिक एरपर्ट नू लोकार पन धवानू छे तथा जेन सुजलाम सुफलाम योजना मारपत समगर उत्तर गुद्रात ना पाणिनो पस्न हल करे ओ तेम सव्राष्ट विश्तार ना नी जनताने पाणिनो पस्न माटे सवनी योजनानी कल्पनानों साकार सरुपापनों याश अपना वड़ा प्रदान स्री ने जाईच ता सवनी योज ना लिंक त्रण ना फिडर ना लोकार पन अने राजकोट ना अंदाजे बसो चोतरिस करोड रुपया ना विद्वित विकाष्ट ना कामो ना लोकार पन पसंगे पधालेला अपना वडापरदान स्री नरेंद्रबाई मोधि साहिब ने उन अनन्ती लागनी थी आप सव वती आवकारो चू अने आप सवने माननी वडापरदान स्री ने तारियों ना गरगराट साथे अविननदन करवा आप सवने विननती करू चू आजे सयोक्तो जो मित्रो रोड पानी अने अवाई मसापरी एं त्रने सरूपना लोकार पन थाई रहा चे अने राजिना लोकार पन ना राजकोट सवराष्ट लोकोंने जन सुखाकारी मा घणो वदारो थवानों चे त्यारे मान्य वडाप्रदान श्रिये सरू करेली गुजरात नी विकार श्यात्राने हवे मक्कम सरू पापनार गुजरात राजिना मुख्यमंत्री आदाने पपेंद्रबै पतायल साहिब नू आजना लोकार पसंगे भाव बरियु स्वागवत करू छू आजना पसंगे अपनी वच्चे उपष्थित केंद्रिय मंत्री जोतिराज जी सिंधियाजी नू पाण हूँ स्वागवत करू छू पूर्व मुख्यमंत्री विजयबाई रुपानी साहिब और पूर्व राजपाल अपना वजुबाई वारा साहिब नू पनू सागवत करू छू बारतिय जनता पाटी ना गुजरात ना परदेश्ट ना प्रवोक अने अमारा सवनाय मारदर्शक एवाई नौसारी ना संचच सब्यस्री आर पाटिल साहिब नू लोकारण पसंगे उँँ सागवत करू छू गुजरात राजना मारा साथी मंत्री रागवजी बाई, कुमर जी बाई, बेन श्री भानू मती बेन राजकोट ना आगने ओजाला पसंग मां आवकारू छू अजना कार्यकेमा उपस्तित शर्व संचत सब्यस्री ओ, धारा सब्यस्री ओ, परजाना पतिनी दिश्री ओ, केंदर ने राज सरकार ना अधिकारी गण। अने जहे मा अने सामाजिक जीवन ना आगेवानों पक्सना पदाधी कारियों अने मोटी संख्यमा उपर्तित आप सवन आगरीकों ना राज सरकार वतियूं स्वागवत करूछू सवनो साथ सवनो विकास एच आत्मा साथ करी छेवड़ना मानवी सुधी सुवीदानी यात्रा गुजरात ती सरू थै अने आजे भारत ना खुने-खुने-खुने सुधी पहुचीच तारे विश्वे कुटम ना मंत्र साकार करी भारत ने फरी विश्वगुरुना स्थाने बिराज करवानों संकल पलाई आप सव तेमा जोडाई जाओ तेवा अवान साथे आप सवनों स्वागवत करुचू अभार भारत माता की जै वंदे मात्रम जै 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 गर्वी गुजरात माननिय मंत्री श्री आपना उश्मा पुर्ण स्वागवत जै जिनोंने इस देश को विश्व पटल पर उजागर करने का कार्य किया है परम पूजनेय परम आदर्नेय यशस्वी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी मंच परासीन गुजरात के मुख्य मंत्री भुपेंद भाई पतेल जी हमारे राज्य के अध्यक्ष एवं सांसद सी आर पतेल पाटिल साहिब हमारे पूर राज्यपाल वाजुभाई वाला साहिब हमारे पूर मुख्य मंत्री विजैर उपानी साहिब हमारे मंत्री गण बलवन सिंग राजपूच जी रागव जी पतेल जी कुवर जी भाई बवल्या जी श्रीमती बानुबेन बबर्या जी सारे सांसद विधायगण महापौर जिलाप पंचायत के अध्यक्ष और इस विशाल सवाग्रह में उपस्तित समस्त राजकोट की उपस्तित जनता जनारदन सरप्रथम मैं जुक कर प्रणाम करते हुए कहना चाहता हूँ जैश्री कृष्ण आज एक इतिहासिक दिन है मेरे भाई और भेनों बापू और सरदार पतेल की पावन धुरा गुजरात में सरप्रतम हम अपने प्रधानमंत्री हमारे प्रधान सेवक गुजरात के सपूत भारत के गौरव परमादर्णिय प्रधानमंत्री नरेần मोदी जी के तालियों की गरगाहाट से स्वागत करें प्रदान मंत्री जी ने एक ऐसी ही रैली में कहा था राज कोट मेरा पहला स्कूल था वे मुझे सिखाया गया और मैं सीख था गया और आज उसी राज कोट के प्रांगन में इस जन सहलाब के चेरे पे जो मुस्कुराट और जो उरजा दिखती है ये इस बात का पैम प्रमान है कि हमारा राज कोट कितना रंगीलू है और ये केवल सौराष्ट नहीं गुजरात नहीं लेकिन मैं मानता हूँ कि राज कोट भारत का एक चमकता हुआ आर्थिक केंद्र है चाहे सोना बाजार हो ट्रैक्टर का हो दियोग हो विश्व प्रसद कारिगारे हो शमताओं का भंडार हमारे राज कोट में है और क्यों नहों क्योंकि ये राज कोट की विकास की आधरशिला अगर किसी ने लिखी है अगर इस राज कोट की विकास की सफर किसी ने लिखी है तो हमारे विश्व प्रसद गुजरात मॉडल जो प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी ने गुजरात में एक नया इतिहास रखा था उसी के आधार पर लिखी गई है और आज वही गुजरात मॉडल एक इंडिया मॉडल बन चुका है और विश्व के सारे सारे प्रसिद्ध और सबसे बड़े राष्ट्रपतिय प्रधान मंत्री हमारे प्रधान मंत्री से इस इंडिया मॉडल और गुजरात मॉडल की सीख ले रहे और जिस गती गुजरात की वृद्धी ने कायम की है उस तेजीत का तो असर नागर विमानन छेत्र में आई गई और इस हवाई अड़े की जो कल्पना प्रधान मत्री नरेंद मोदी जी ने छह साथ साल पूर की थी कि राजकोट में भी विश्व न हो क्योंकि ये राजकोट की विकास की आधरशिला अगर किसी ने लिखी है अगर इस राजकोट की विकास की सफर किसी ने लिखी है तो हमारे विश्व प्रसिद गुजरात मॉडल जो प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी ने गुजरात में एक नया इतिहास रखा था उसी के आधार पर लिखी गई है और आज वही गुजरात मॉडल एक इंडिया मॉडल बन चुका है और विश्व के सारे सारे प्रसिद और सबसे बड़े राष्ट्रपतिय प्रधान मंत्री हमारे प्रधान मंत्री से इस इंडिया मॉडल और गुजरात मॉडल की सीख ले रहे और जिस गती गुजराज की वृद्धी ने कायम की है उस तेजीत का तो असर नागर विमानन छेत्र में आई गई और इस हवाई अड़े की जो कल्पना प्रदान मत्री नरेंद मोदी जी ने 6-7 साल पूर की थी कि राजकोट में भी विश्वस्तरिय अंतराष्ट्र हवाई अड़ा बनना ही होगा मेरे भाई और भेनों और आज वो इतिहासिक सौगात देने के लिए प्रदान मत्री जी स्वयम उपच्त थे जो पुराना हवाई अड़ा था उससे 10 गुना बड़ा 236 एकर का ये हवाई अड़ा और धाई अजार एकर का वो नया हवाई अड़ा बन चुका है आज ग्राजकोट में मेरे भाई और भेनों वहाँ एक नया टर्मिनल बिल्डिंग भी बनने वाला है धाई लाग स्क्वेर फीड का टर्मिनल बिल्डिंग अठार सो यात्री प्रती घंटा का आवगमन वहाँ से कर पाएंगे और हमारी सोच और विचाध हरा है प्रधान मंत्री जी ने सदेव हमें कहा था कि जहां भी विमानतल बने वो पहला दृष्य भारत का देखता है जो भी बाहर से आए तो भारत की संस्कृती भारत की इतिहास वहाँ दर्शाना चाहिए और आज आपको सूचित करते हुए मुझे बड़ी खुशी है कि जो नया टर्मिनल बिल्डिंग बनेगा उसमें रंजीत विलास पैलिस और राजकुमार कॉलेज राजकोट का जो आर्किटेक्चर है वो टर्मिनल बिल्डिंग में दर्शाई जाएगी हमारी इस राजकोट शेत्र की लिपनकला और गुजरात का प्रसिद्ध डांडिया चितरन भी उस हवाई अड़े में किया गया है काज के पतं महुत सब का दिश्य भी वहाँ दिखाया गया है और प्रधान मंत्री जी की जो दूर दर्शी सोच है मिशन लाइफ के बारे में वहाँ एक नया सुवेज ट्रीटमेंट प्लांट LED लाइटिंग और सोलर उड़ जा भी है तो आज इस अफसर पर मैं ये कहना चाता हूँ कि जो राजकोट में 2014 पर केवल 56 फ्लाइट मूवमंट होती थी प्रतिहफता आज उसी राजकोट में 130 फ्लाइट मूवमंट होती है मतलब डबल से भी जादा हो चुका है आज हम लोग मुंबई, दिल्ली, पूने, गोवा और बैंगलोर से जुड़े हुए और आने वाले महने में प्रदान मंत्री जी के आदेश के नुसार अब उदैपुर और इंदोर से भी हम जुड़ने वाले हैं मेरे भाई और बहनों ये इस गती को हम बढ़ाते जाएंगे जैसे गुजरात में बढ़ते जगया है 2014 में कि गुजरात केवल 19 शेरों से जुड़ा हुआ था आज वही गुजरात प्रदान मंत्री जी के निर्देश के नुसार पचास शेरों से जुड़क चुका है हमारे शेत्र में गुजरात में अगर एरपोर्ट की हम बात करें 2014 में केवल 74 एरपोर्ट होते थे नौ वर्षों में इतिहास रचा गया है कि उसी भारत में आज 148 एरपोर्ट हैं डबल करके दे दिया है तो जो गुजरात में कहा जाता था आज देश भर में कहा जाता है और विश्व में कहा जाता है मोदी है तो मुमकिन है और आज मेरे भाई और भेनों इस शुवफ सर पर हमारी यही सोच है कि गुजरात उड़े, गुजरात जुड़े और गुजरात बड़े इसी विचाध हरा के साथ आप सब लोगों को बहुत-बहुत शुप कामना है धन्याँ चाझनी बड़ली न समाचार, वड़ोद्रा सूरत कमिश्टर नी पढ़ बडली थाशे तो मुक्हि मंत्रिये तैने महर लगावी दिशे IPS बडली टोंक समय मा थाशे 30 च्रेट लाईपी अस बड़ली थाशे बडली ना समाचार सामे अभी राश पड़ोद्रा अने सूरत कमिश्णर नी पड़ बडली थाशे मुखे बंद्री भुपेंद्र भाई पटेल राजकोट खाते सम्मोधन करे राश सिद्धा जेशुत्या राजकोट महानगर खाते राज्य सरकार द्वारा आयोजीत रुप्या बैजार तेत्रीस करोड थी वदू रकमना विवीद विकासना कारियों ना लोकारकन कार्यक प्रसंगे आपनी साउनी साथे मंचु पर उपस्तीत विकासना स्वप्न द्रष्टा आधूनिक भारतना निर्माता वैस्वीक नेता आधने वड़ा प्रदान श्री नरेंद्र भाई मोधिसाईब केंद्रिय नागरे कुड्डैन मंत्री श्री जोतिर्राज सिंध्या जी नौसारिन लोकप्रिय सांसर तदा यसस्वी प्रदेश अध्यक स्री इसी आर पाटिल जी मारा साथी मंत्री श्री बर्वन सी राजपूत श्री रागव जी भाई पटेल श्री भानुबेन बाबरिया श्री कुमर जी भाई वावडिया करना डगना पूर्वा राजियपाल तदा वरिष्ट आगेवान स्री वजुबै वाड़ा पूर्वा मुख्य मंत्री स्री विजय भाय रूपानी सव सांसर्च्री ओ, सव धारा सब्य स्री ओ, जिल्ला पंचयत ना प्रमूप मेयर स्री सव चुटायला जनप्रती निदियो संगठना पदाधिगारि स्रीयो उपस्ताधित अधिगारिगन विशार संख्याम उपस्तित सव नागरीक भायों बहनों प्रेश मिडियाना मित्रों सव उन्हे मारा नमस्कार विकासनी राजनिती कौने कहवाए हने विकास केवो होए कई रिते थाए एनू जीवतु जाकतु उदान आपने वडाप्रदांसी नरेंद्र भाई नी दरेक योजनाओ कारियों अने आयोजनमा स्पस्त देखाई आवे छे आदेने स्री नरेंद्र भाई ये गुजरातना मुख्यमंद्र तरीके विकासनों जे मजबूत पायो नाख्यो तैना परिणा में रचायेली विकासनी बुलंदी मारत थी आजे गुजरात विकासनू रोल मॉडेल बन्यू छे आपने गवरव साथे काई सक्ये छे शिरी नरेंद्र भाई ये नब थल जल एम तरेक शेत्रे विकासना नवा नवा प्रकल्पो योजनाव आपीने दसे दिसाये विकास खुणे खुणानों विकास साकार कर्यो छे शवराशने तो नरेंद्र भाई नो अपार प्रेमने स्ने मरतो रहो छे आज राजकोट नगर्थी नरेंद्र भाई ये पोताना राजकिये जिवनी प्रथम चुटनी माई विजेई मेडवीने गुजरात नी सेवा करवानू दायत्व उपाड़ी हो तो इतले आपने कई सक्किये के राजकोटे विश्च्वा आखाने विकास पुरुष्णी भेट आपी छे आदेनेसी नरेंद्र भाई ये पन राजकोटे बतावेला प्रेम करता सवायोस्त ने विकास कामोती राजकोटने आपयो छे गुजरात नी प्रथम एवी एमस नी आरोग्या रक्सा बेट बड़ा प्रदांसीय राजकोटने आपी हवे आजे शावराश्टनु मुख्य नगर अने आर्थिक अउद्योकिक गतिविदीनु कैंद्र राजकोट आथि विश्वना देशो साथे हवाई सेवाती नब मार्गे जोडाई रहियों छे 405 करोड रुपया ना खर्चे निर्मान थायेलू गुजरात नुँ प्रथम ग्रिनफिल्ड इंटरनेशनल एरपोर्ट शावनी योजिना 344 करोड रुपया ना खर्चे थायेली लिंक त्राण अने राजकोट महानगर ना बसोत 34 करोड रुपया ना वीद कामों ना लोकार मन प्रसंगे एककत दिवसमा बेजार तेतरिस करोड रुपया ना विकास कामों नी राजकोट अने सावराश्ट ने भेड आजे वडाप्रदांस्री तरपती मडी रही छे वडाप्रदांस्री नरेंद्र भाई मोदी एवा वीजनरी ने प्रजानी शेवा मा प्रतिबद लोक नायक छे के आवनार दसकों नी जरुरियात पार्खी ने विकास ना आयोजनों करे छे बायोवेनों जे 40-50 वर्षमों ना थयू तेत एमने 2070 मा मात्र साथ महिना मा करी बतावियू राजकोट ने इंटरनेशनल एरपोर्ट मरसे मरसे एवा वाईदाओ चार साड़ा चार दसकों सुदिन थता रहा आता नरेंद्र भाईनों कमिट्मेंट अने सवराष्णना सरवांगी विकास माटे नी शमरपीद भावना एमने एप्रिल 2017 मा ग्रीन फिल एरपोर्ट माटेननों नेने करोंने मात्र साथ चो महिना मा कैंद्र सरकार ना बदा सबंदित मंत्रालेयोंनी परवांगी आपी दैने ओक्टो बर मतो एरपोर्ट नो भुमी पुजन पान थाई गयू हतु आदेने वड़ा प्रदांसी आपने एवी निती रिती सिख्वाली छे के जेना खात मुरत आपने करिये त्याना लोकार पन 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 आपनेज करिये छे आजे एच परंपराने निभावी ने वड़ा प्रदांसे आ ददन ग्रिन फिल्ड इंटरनेशनाल एरपोट ना लोकारपणनी भेट आपणने आपी छे राजकोट अजन नई शमग्र सवराश्वास्तियोवती आधरने वड़ा प्रदांसी नो उन रदय पुर्वक आभार मानूचुन वड़ा प्रदांसी नरेंद्रभाय ना दिशादर्शन मा राजकोट सवराश्व प्रदेश ने लोकल थी ग्लोबल बनावाँ पाण आ इंटरनेशनल एरपोट महत्वप्रोण बंचे मोरबी नित्थान ना सिरामिक उद्योग, जामनगर ना ब्रास पार्ट उद्योग, भावनगर अलंग ना सिप्स रिसाइकलिंग उद्योग, के राजकोट ना ओटोंबाइल पार्स अने मेटल इंडरस्टिस उद्योग, शव माटे आ एरपोर्ट निकास अने वेपार विक तक पूरी पाड़ से वड़ा प्रदान्सी नी एक वाद बहुष्पष्ट पणेक कहता आव्या छे के पाणी विकास नो आधार छे गुजरात ना सर्वग्राही विकास मा तेमना मार्दश मा धयेलू पाणी नू पाणी दार आयोजन ए वाद नू प्रत्यक्स प्रमान छे ग गुजरात ते खास करीने शावराष अने उत्तर गुजराते तो वर्सो सुधी पाणी नी यातना वेठी यती आधने नरेंद्र भाई ये आ समस्यानों अंत लावानू बेडिव जड़पियू ये कोई ने ना सुझे ते आपणा नरेंद्र भाई ने सुझे अने एक करीने पन बतावे बड़ा प्रतान स्रीये नर्मदाना दर्यामा वही जता निर्थक पाणी शावराष कच्छने उत्तर गुजरात नी शुकी धरती ने नव पल्लित करवा इजनेरी कौशेल ये कामे लगाडियू नर्मदाना वधाराना पाणी माथी शावराष ने एक मिल्यान एकर फिट पाणी पोहचाडवान आयोजन साथे सावनी योद्नानों त्यमने प्रारम कराव्यों पाणी नो दुकाल हवे सावराष्ट माटे भुतकाल बन्यों छे अने माता बहनोंने पाणी माटे माते बेडा उचकी गाव गाव सुदीन जव पड़तु न थी आजे आधने वड़ा प्रदांश्रिये पवित्र परशोतम माशमा लोक माता नर्मदाना नीर ना लिंक त्रण ना आठ अने नौ एम बै पेकेद ना रुप्या त्रण सो त्रानू करोणना कामोंनी पंचानू गामोंना अंदाजे एक लाख लोकोंने पहचाडवाना कामों लोकारपन करवा जही रहा छे पाणी परमेश्वनों प्रसाद अने विकास नू पारस्मनी छे एवी वड़ा प्रदांश्रिये आपनने सीख आपेली छे आप अमशव आ नर्मदा जड़नों विवेक पुर्वक उप्योक करीने तेने जाडवीसू तेवो आपने अमे कास ने अनुरूप इंफ्वार्ट्रक्चर महानगरपाली का अने राज्य सरकार पुड़ा पाड़े छे प्राफिक नी शमस्याना निवारण माटे रूप्या एक्सो अगंतिस करोड ना अने शावराष्ट ने प्रथम मल्टी लेवल फ्लायरों ब्रेज राजकोट ने आजे लोकार पन थवा जयी रहा चे अने राजकोट ना नागरीको ना इस ओप लिविंग मा व्रुद्धी कर से शावराष्ट राजकोट नी आ विकास गाथा स्री नरेंद्र भाईनी प्रेणा अने मार्दशन मा सतत अवीरत आगल वत्ती रहसे एवो मने विश्वास से व बारक माता कीजे वंदे मात्रम जै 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 गर्वी खुज्राव अने दुनिया साथे जोडतू राजकोट इंटनाशनल एयरपोर्ट अध्यतन सुविता सभर अने मुसाफरोंने बद्धीज सवलतों मली रहे तेवून शे आ एयरपोर्ट गुज्रात नू पहलू ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट छे तो आवो तालियो ना हर्ष द्वनी थी म आनिनिया प्रधान मंत्री श्री ने विनंति करिए के ते वो रिमोट द्वारा अब भव्य आंतराश्ट्रीय एयरपोर्ट देश ने अरपन करें राजकोट गुज्रात का चोधा सबसे बड़ा शहर समृध्ध विरासत और आधुनिक्ता का मिश्वण है अपने उत्कृष्ट हस्तशल्प और पारंपरिक बस्त्रों के लिए प्रसिद्ध इस शहर के जीवंत बाजार क्षेत्र की कलाक्मक विविदिता का प्रतर्शन कराते हैं राजगोट में बड़ी संख्या में भारी एवं लगू द्योग स्थित हैं जो कुजरात की आर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं ये शहर एजिया का सबसे बड़ा आटोमोबील जोन भी बद्दा जा रहा है हवाई आतायात की बड़ती मांग को देखते हुए राजगोट के हीरा सर में एक नए अंतर राष्ट्री हवाई अड़े का निर्मान किया गया है जिसका लोकारपन आज माननिय प्रधान मंत्री शुरी नरेंद्र मोधी जी द्वारा किया जा रहा है दूर दर्शी नेत्रित्व के प्रतीक माननिय प्रधान मंत्री शुरी नरेंद्र मोधी भारत के परिवर्तन की प्रेरक्षक्ती है उनकी अटूट प्रतिबधता और अथक कारे नीती से देश आज विश्व पटल पर नित नई उचाईउं को छूरा हाई पिछले नौव वर्षों में देश के विमानन क्षेत्र ने भी अभूतपूर्व प्रगती की 2014 में जहां देश में 74 हवायड़े संचालित थे वहीं आज 2023 में ये संख्या दोगुनी होकर 148 हो गई है 2014 में जहां भारती हवायड़ों की यात्री वहन क्षमता 20 करोड थी वो अब दोगुनी से भी अधिक 45 करोड हो गई है भारत सरकार के अधक प्रयासों से देश के हर राज्य में अभूतपूर्व स्तर पर महत्वपूर्ण आधार भूत अवसन रचना का निर्मान हुआ है सड़कों से लेकर पुनों तक मजबूत रेल नेटवर्क से लेकर हवायड़ों तक देश के हर हिस्से में मल्टी मोडल कनेक्टिविटी को सशक्त किया जा रहा है इसी दिशा में राजकोट अंतराष्ट्रिय हवाई अड़े को 2500 इकर से अथिक गुमी पर 1400 करोड रुपे से अथिक की लागत से विक्सित किया गया है जिसमें 3040 मीटर लंबा रन्वे, टैक्सी ट्रैक और फायर स्टीशन अत्यादी निर्मे थे इस हवाई अड़े के निगट गारिडा और दोसली घुना गाउं के नस्दीक बामन बोर सिचाई योजना का एक चेक डैम स्थित था जिसके जल को रन्वे के नीचे से निर्माधित रूप से प्रवाहित करने है तू लगभग 100 करोड रुपे की लागत से 754 मीटर लंबा तथा 34 मीटर चोड़ा एक बॉक्स कलवर्ट बनाया गया है देश के किसी भी हवाई अड़े पर रन्वे के नीचे बनने वाला ये सबसे लंबा कलवर्ट है इस हवाई अड़े पर 14 हवाई जाहजों को पार्क किया जा सकता है और ये 180 यात्रियों को समाहित करने वाले बड़े विमार जैसे एयरबस 321 एवं बोईंग 737 के संचालन के लिए भी उप्युक्त है ये टर्मिनल भावन एक समय में एक साथ 500 यात्रियों को सेवा प्रदान करेगा और निकट भविश में विस्तारी करण के अंतरगत इसकी एक समय में एक साथ 2800 यात्रियों को सेवा प्रदान करने की क्षमता होगी गुजरात एक उन्नत राज्य है और यहां हर प्रकार की यातायात सुविधाईं विक्से थे एक तरफ यहां का लगभग हर जिला, सड़क मार्ग और रेल मार्ग से जुड़ा है तो प्रदेश में 11 हवायड़ों के साथ कई बंदर कहा भीस थे थे राजकोट में क्षेत्र के इस सबसे बड़े वन नए अंतरराष्ट्री हवायड़े के शुरू होने से न केबल राजकोट बलकि राजके मोरभी, धानगड, शापर, गोंडल, जैथपुर, जुनागड सहित, अन्य प्रसिद्ध निकटवर्ती क्षेत्र जैसे द्वारगा, सोमनात, गीर को भी लाब होगा नया हवायड़ा कनेक्टिविटी को बढ़ाएगा, और निर्बाद यात्रा की सुविधा प्रदान करेगा, जिससे राज़ में पर्यटन को विशेश रूप से बढ़हबा मिलेगा इसके साथ ही क्षेत्र का आर्थिक विखास होगा, और रुजगार के नए अवसरों का भी सुरिजन होगा राजकोट अंतरराष्ट्री हवाई अड़ी का उधगाट है, आज माननिय प्रदान मंत्री जी त्वारा किया जा रहा है माननिय प्रदान मंत्री जी सौराष्ट्र ने, गुजरात ने अने समग्र देश ने आ अनुपम भेट आपपा बदल आपनो खूब-खूब आभार सौनी योजना थकी, मा नर्मादाना पाणी थी सौराष्ट्र नी धरा नव पल्लवित थाई छे आजे सौराष्ट्र नो खेडू त्राण रुतुनो पाक लेतो थायो छे साथे सौराष्रमा क्यारे सीचाई तथा पीवाना पाणी माटे वलखा न मारे तेवु दूरंदेशी पुर्ण अने नककर आयोजन इटले सौराष्र नी जीवादोरी समान सौनी योजना जे माननिय श्री नरेंद्र भाई मोधी जीनू स्वपन छे आजे तेवना वरध हस्ते सौनी योजनाना लिंक त्रण ना पाकेज आठ अने पाकेज 9 नू लोकारपन थाशे राजकोट वासियों ना इस ओफ लिविंग मा वधारों करी विकासने वधू वेगवन्तों बनाव शे शहर नो प्रथम केकेवी मल्टी लेवल फ्लायोवर अने साथे समय, शक्ती, इंधन अने नाणा नो थशे बचाआ अब्रेज समगर सावराषन नो प्रथम मल्टी लेवल ब्रेज छे जे विकासनी रफ्तार वधार शे साथे साथे आजे विवित प्रजालक्षी प्रकलपो नी पन शेहर ने भेट मणवा पातर शे त्यारे आवो तालियों ना गुंजारव साथे मानिने प्रधान मंत्री श्री ने रिमोट द्वारा अ तमाम लो कारपन करवा अपने हर्श भेर विननती करिये खम्मा गुर्जर देश ने खम्मा गुर्जर इचाद मा रेवाना जया नीर पहुंचना खम्मा काठियावाड संस्कृती ने शिर्मोर राखी में विकास नी चो तर्फी गती करतू आपणुआ शहर ओताना खंतिला स्वभाव अने जोश ठकी गुजरात ने भारत नू रोल मॉडल्स थापिक करवा मा जरापण धील छोड़तू न थी बारत ना यशस्वी प्रधान मंतरी अने गुजरात ना ततकालीन मुख्य मंतरी श्री नरेंदर भाई मोदी नी दीरminster अने गुजरात ता करतव्य निष्ठ मुख्य मंतरी श्री भूपेंदर भाई पटेल ना अथाग परिश्रम थकी आपनु राजकोट आजे धूड खंखेरी ने उभू थयुँछे अने आर्थिक विकास निदिशामा हरन फार भरी रहुचे एक समय पाणी ना एक-एक टीपा माटे वल्खा मारता सवराष्ट्र ना फड़िये आजे नर्मदाना नीर पहुचे आजे आजे एक एक एवो नजराणू आपणू मने सवभागे मढ़िवश्ट्र है कि जे आवनारा सो भर्सुदी सवराष्ट्र ना जिवत ने ताज़िया प्रजाहेत अने लोग कल्यान ना कामों माटे सदायत तत पर तत कालेन मुख्य मंत्री श्री नरेंद्र मोधी ना मार्ग दर्शन थकी आपणने सवनी योजना द्वारामा नर्मदाना नीर मढ़िया अने आजे आ योजनानो वधशे विस्तार सवनी योजना हेथल लिंक त्राण पैकेज आठने नव हेथल पूल 314 करोड ना खर्चे पंचाणू गामों नी तरस छिपाशे विकास न बीजा प्रकल्पों मा रूप्या 130 करोड ना खर्चे तैयार थायल राजकोट नो सव प्रथम 4-lane multi-level bridge केकेवी फ्लायोवर ब्रिज नू लोकारपण थाशे जे राजकोट नी ट्राफिक समस्या नू करशे निवारान रूप्या 30 करोड ना खर्चे 50 MLD क्षमता अने Zero Liquid Discharge Technology धरावता Water Treatment Plant नू लोकारपण रूप्या 25 करोड ना खर्चे 15 MLD क्षमता अने SBI Technology थी सज सुवज ट्रीटमेंट प्लांट नू लोकारपण रूप्या 42 करोड ना खर्चे निर्मान पामेल न्यारी डैम थी रहियाधार फिल्टर प्लांट सुधी 1229 mm डायामेटर नी पाइपलाइन नू लोकारपण लोको मा वांचन नू अभिगम वधारे सुध्रण बने इमाटे रूप्या 9 करोड ना खर्चे अध्यतन लाइब्ररी नू लोकारपण लोक कल्यान अने प्रजाहीत ने वरेला आप प्रकल्पो राजकोट ना ओध्योगिक शहरी अने क्रुशी विकास ने आपशे प्रचंडवीग एक बाजू सपनाओनी वावणी थशे तो बिजी बाजू खुशियोंनो सूर्य जुख्षे राज्य सरकार ना अडग अविरत वहता विकास ना आधोध थी राजकोट वासियोंनो जीवन समरुध बन्शे मानिने प्रधान मंत्री श्री समस्त सौराश्य वासियोंने राजकोट वासितियोंने विविद प्रजालक्षी प्रोजेक्स भेट करवा बदल आपनो अभार मानिये जी भारत देशना प्रत्येक नागरिक नी सुखाकारी सुविधा विकास अने नवा आयामोनी हर हम्मेश दरकार करना आधुने भारत ने विश्व फलक पर पहुँचादना देरग द्रश्टा अने विकास पुरुष आपना आदरणिय अने सम्मानिय श्री नरेंद्र मोधी जी ने आवो तेमना विशिश संबोधन माटे खूब हर्श भेर जैनाद साधे आवकारिये केम जोबदा सुकमा गुजरात के मुख्यमंत्री स्रिमान भुपेंद्र भाई पटेल मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी स्री जोतिरादित के सिंधिया जी पूर्व मुख्यमंत्री भाई विजय रुपानी जी सियार पाटिल जी साथियों अभी विजय भी मेरे कान में बता रहे थे और मैं भी नोटिस कर रहा हूँ कि राजकोट में कारकम हो छुट्टी का दिवस न हो रजाना होए अन्य बपोर्णों समय होए राजकोट मां कोई आ समय सभा करवानू न विचार ये जहां आटली विशाल जनमेदनी आजे राजकोटे राजकोटना बदा विक्रम तोड़ी नाखाए जे नहीं तो वर्सोदे में जोई है कि साजे आठ वागे पजी ठीक रहते बाई अन्य राजकोटने तो बपरे सुवा टाइम जोई है पाजो आज राजकोट के साथ साथ पूरे सवराष्ट्र और गुजरात के लिए बड़ा दीन है लेकिन प्रानब में मैं उन परिवारों के पती अपनी संवेदना व्यक्त करना चाहता हूं जिने प्राकृतिक आपदाओं के चलते काफी नुक्षान उठाना पड़ा है कुछ दिन पहले ही साइकलोन आया था और फिर बाड़ने भी बहुत तबाई मचाई संकट के इस समय में एक बार फिर जनता और सरकार ने साथ बिलकर इसका मुकावला किया है मैं सभी प्रभावित परिवारों का जीवन जल्द से जल्द सामान्य हो इसके लिए बुपेंद्र भाई की सरकार हर संबहों प्रयास कर ही रही है केंद्र सरकार भी राज्य सरकार को जिस भी सहयोग की जरुप है उसे पुरा कर रही है भाईयों और बहनों बीतों वर्ष्यों में राजकोट को हमने हर प्रकार से आगे बढ़ते देखा है अब राजकोट की पहचान सवराष्ट के ग्रोथ इंजिन के तरफ भी हो रही है यहाँ इतना कुछ है उद्योग धंदे है बिजनेस है संस्कृती है खान पान है लेकिन एक कमी मैसूस होती थी और आप सभी भी बार-बार मुझे बताते रहते थे और वो कमी भी आज पूरी हो गए अभी कुछ देर पहले जब मैं नए बने एरपोर्ट पर था तो आपके इस सपने के पुरे होने की खुशी मैंने भी मैसूस की और मैं हमेशा कहता हूँ राजकोट है जिसने मुझे बहुत कुछ सिखाया मुझे पहली बार विधायक बनाया मेरी राजनिती यात्रा की शुरुवात उसको हरी जिंडी दिखाने का काम राजकोट ने किया और इसलिए राजकोट का मुझे पर कर्ज हमेशा बना रहता है और मेरी भी कोशिश है कि उस कर्ज को कम करता चलू आज राजकोट नया और बड़ा इंट्रनेशनल एरपोर्ट मिल चुका है अब राजकोट से देश के साथ साथ दुनिया के अनेक शहरों के लिए भी सीधी फ्लाइट संबव हो पाएगी इस एरपोर्ट से यात्रा में तो आसानी होगी ही इस पूरे छेत्र के उद्योगों को भी बहुत लाब होगा और जब मैं मुक्हमंत्री था शुरुवाती दिन थे जादा अनुभव तो नहीं था और एक बार मैंने कहा था ये तो मेरा मीनी जपान बन रहा है तब बहुत लोगों इन मरजाक उड़ाई थी मेरी लेकिन आज वो शब्द आपने सच करकर के दिखा दिये साथियों यहां के किसानों के लिए भी अफ़ल सब्जियों को देश विदेश की मंडियों तक भेजना आसान हो जाएगा यानि राजकोड को सिर्फ एक एरपोर्ट नहीं बलकि पूरे एक छेत्र के विकास को नई उर्जा देने वाला नई उडान देने वाला एक पावर हाउस मिला है साथियों आज यहां साउनी योजना के तहट अनेक प्रोजेक्स का लोकारपन भी हुआ इन प्रोजेक्स के पुरा होने से सवराज के दर्जनों गावा के किसानों को सिंचाई और पिने का पानी उपलब्द हो पाएगा इसके अलावा भी राजकोड के विकात से जुड़े अनेक प्रोजेक्स का लोकारपन आज यहां करने का आउस्तर मिला है मैं इन सभी परियोजनाओं के लिए आप सभी को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ साथ्यों बीते नव वर्षों में केंद्र सरकार ने समायत के हर वर्ग हर छेत्र के जीवन को आसान बनाने के लिए काम किया है हम गुड गुवर्नेस की शूशाचन की गरंटी दे कर आए है आज हम उस गरंटी को पूरा करके दिखा रहे हैं हमने गरीब हो दलीत हो पिछड़े हो आदिवासी हो सब के जीवन को बैतर बनाने के लिए निरंतर काम किया है हमारी सरकार के प्रयासों से आज देश में गरीबी तेजी से कम हो रही है अभी हाल में जो रिपोर्ट आई है वो कहती हैं कि हमारी सरकार के पांच साल में साड़े तेरह करोड लोग गरीबी से बहार निकले हैं यानि आज भारत में गरीबी से बहार निकल कर एक नियो मिडल क्रास नए मध्यमबर्ग का स्रजन हो रहा है इसलिए हमारी सरकार की प्रास्विक्ताओं में मिडल क्रास भी है नियो मिडल क्रास भी है एक प्रकार से पूरा मध्यमबर्ग है साथियों आप यहाद कीजिए 2014 से पहले मध्यमबर्ग की एक बहुत आम शिकायक क्या होती थी लोग कहते थे कनेक्टिविटी कितनी खराब है हमारा कितना समय आने जाने में बर्बाद हो जाता है लोग कहीं बहार देश से आते थे बार की फिल्मों को देखते थे टीवी पे दुनिया की अपनी जाती थी तो उनके मन में सवाल उड़ते दे सोचते थे कि हमारे देश में कब ऐसा होगा कब ऐसे सड़की बनेगी कब ऐसे एरपोर्ट बनेंगे स्कूल दप्तर आने जाने में परेशानी व्यापार कारोबारे करने में परेशानी कनेक्टिविटी का देश में यही हाल था हमने बीते नव वर्षों में इस परेशानी को दूर करने का हर संभव प्रयास किया दोहजार चौदा में सिर्फ चार शहरों में चार शहरों में मेट्रो नेट्वर्क था आज देश के 20 से जादा शहरों में मेट्रो नेट्वर्क पहुँच चुका है आज देश के 25 अलग-अलग रूट्स पर बंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेने चल रही है 2014 में देश में 70 के आसपाज एरपोर्ट हुआ करते से अब इनकी संख्या भी बढ़ करके डबल से भी जादा पहुच चुकी है हवाई सेवा के विस्तार ने भारत के एरलाइन सेक्टर को दुनिया में नई उचाई दी है आज भारत की कंपनिया लाखो करोड रुप्य के नए विमान खड़ी तरी है कहीं पर एक साइकल नहीं आजाए गाड़ी नहीं आजाए स्कूटर नहीं आजाए तो चर्ता होती है आज हिंदुस्तान में एक हजार नए विमानों का ओर्डर बूख है और संभावना है आने वाले दिनों में दो हजार विमान के ओर्डर की और आपको याद है मुझे तो याद है गुजराच चुनाव के समय मैंने आपको कहा था वो दिन दूर नहीं जब गुजराच एरोप्रेन भी बनाएगा आज गुजराच इस दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है भावी और बेनो इज अफ लिविंग क्वालिटी अफ लाइफ हमारी सरकार की सर्वोच्च प्रात्विक्ताव में से एक है पहले देश के लोगों का किसके तरह की परशानी से गुजरना होता था लंबी लाइन बीमा और पेंशन ले रहा है तो भी भरपूर समस्या है टेक्स रिटन फाइल करना है तो भी मुसिबतों से गुजरना हमने डिजिटल इंडिया से इन सभी समस्याओं का समदान दिया बैंक जाकर काम करने में पहले कितना समय और उड़िजा लग जाती थी आज आपका बैंक आपके मुबाइल फोन पर है ये भी कहियों को याद नहीं होगा कि पिछली बार बैंक कब गए थे जाने की जरूती नहीं पड़ रही है साथ यो आप वो दिन भी याद करिये जब टैक्स रिटन फाइल करना भी बड़ी चुनोती हुआ करता था इसके लिए किसी को डूंगो यहाँ जाओ वहाँ दोड़ो यही सब कुछ हुआ करता था आज कुछ ही समय में आप आसानी से आउनलाइन रिटन फाइल कर सकते हैं अगर रिफंड होता है तो उसका पैसा भी कुछ ही दिनों में आपके खाते में आ जाता है वरना पहले कई कई महिने लग जाते थे साथियों मिडल क्रास के लोगों के पांथ अपना घर हो इससे लेकर भी सरकार पहली सरकारों को कोई चिंता नहीं थी हमने गरीबों के घर की भी चिंता की और मिडल क्रास की घर का सपना पुरा करने का भी इंतजाम किया पीम आवासी हो ज़ना के तायद हमने मद्यमबर के परिवारों को घर बनाने लिए विशेश सबसीड़ी दी इसके तहट 18 लाग रुपिय तक की सालाना आये वाले परिवारों को मदद दी गई अभी तक देश के मद्यमबर के 6 लाग से ज़्यादा परिवार इसका लाब उठा चुके यहां गुजरात के भी 60,000 से ज़्यादा परिवारों ने केंदर सरकार की सोजना का लाब उठाया है साथियों केंदर में जब पुरानी सरकार थी तो अक्सर सुनते से कि घर के नाम पर यह ठकी हो गई बहुत हो खाँ हो गया कई कई सालों तक घर का पजेशन नहीं मिलता था कोई काईदा कानून नहीं था कोई पूथने वाला नहीं था यह हमारी सरकार है जिसने रेरा कानून बनाया लोगों के हीतों को सुरक्षिक किया रेरा कानून की वज़य से आज लाखों लोगों के पैसे लूटने से बत रहे हैं भाई और बेनों आज जब देश में इतना काम हो रहा है देश आगे बढ़ रहा है तो कुछ लोगों को परिशानी होनी बहुत वाभाविक है जो लोग देश की जनता को हमेशा तरसा कर रखते थे जिन लोगों को देश की जनता के आवशक्ता हों और आकांग साओं से कोई मतलब नहीं था वो लोग देश की जनता के सपने पूरे होते देखकर आज जना ज़्यादा चिड़े हुए हैं और इसलिए आप देख रहे हैं आज कल इन प्रस्थाचारियों और परिवारवादियों ने अपनी जमात का नाम भी बदल दिया है चेहरे वही पुराने हैं पाप भी पुराने हैं तोर तरीके भी पुराने हैं लेकिन जमात का नाम बदल गया है इनके तौर तरीके भी वही है पुराने है इनके रादे भी वही है जब मिडल कास को कुछ सस्ता मिलता है तो यह कहते हैं कि किसान को सही कीमत नहीं मिल रही जब किसान को जादा कीमत मिलती है तो यह कहते हैं कि मंगाई बढ़ रही है यही दोवरापान इनकी राजनीती है और आप देखिए महिंगाई के मामिले इनका ट्रेक रिकोर्ड क्या है जब वो केंदर में सत्ता में थे तो इन्होंने महिंगाई दर को दस प्रतिशत तक पहुचा दिया था अगर हमारी सरकार ने महिंगाई कामू में नहीं की होती तो आज भारत में कीमते आसमान छू रही होती अगर देश में पहने वाली सरकार होती तो आज दूद तीन सो रुपिय लीटर दाल पान सो रुपिय कीलो बिक रही होती बच्चों की स्कूल फीच से लेकर आने जाने का किराय तक सब कुछ कई गुना हो चुका होता लेकिन साथियों कि हमारी सरकान है जिसने कोरोना माहमरी के बावजूद रूस उक्रेन युद्ध के बावजूद महिंगार को काबू में करके रखा है आज हमारे आज पडोस के देशों में पचीस-तीस परसेंट की दर से महिंगाई बढ़ रही है लेकिन भारत में ऐसा नहीं है हम पूरी समय दंतिता से साथ महिंगाई कंट्रोल करने के प्रयास करते आए हैं और आगे भी करते रहेंगे बाई और बेहनों गरीब का खर्च बताने मंतिमवर का खर्च बताने के साथ ही हमारी सरकार ने ये भी कोशिश की है कि मिडल करस की जिम में ज़्यादा से जैसा बच्चत हो आपको याद होगा नव वर्थ पहले तक दो लाख रुपे सालाना कमाई पर टैक्स लग जाता था दो लाख की कमाई पर आज साथ लाख रुपे तक की कमाई होने पर भी टैक्स कितना है जीरो शुन्य साथ लाख की कमाई पर कोई टैक्स नहीं लगता इसे शहरों में रहने वाले मद्यमवर्ग पडिवारों के हर साल हजारों रुपिये बच रहे हमने छोटी बचत पर नानी बचत अधिक ब्याद देने का भी कदम उठाया है इस साल इपी एफो पर सवा आठ प्रतिशद इंट्रेस्ट तैक किया गया है ताक्यों हमारी सरकार की नीतियों निर्णव में से कैसे आपके पास से बच रहे इसका एक उदार ने आपका मोबाइल फॉन भी है शायद आपका उतर ज्यान नहीं गया होगा आज अमीर हो या गरीब अधिकांस लोगों के पास फोन जरूर होता है आज हर भारतिया आउसतन हर महिने करीब करीब 20 GB डेटा इस्तिमाल करता है आप जानते हैं 2014 में एक GB डेटा की किमत कितनी थी 2014 में एक GB डेटा के लिए आपको 300 रिपिये देने पड़ते थे अगर वही पुरानी सरकार आज होती तो आपको मुबाईल का ही बील हर महिने कम से कम 6,000 रुपिये देना पड़ता जबकि आज 20 GB डेटा के लिए 300-400 रुपिये का ही बील आता है यानि आज लोगों के हर महिने मुबाईल बील में करीब करीब पाँच हजार रुपिये हर महिना बच रहे हैं जाथियो जिन परिवारों में सीनियर सिटिजन हो बुरुद्ध माता पिता हो दादा दादी हो और कोईन कोई बिमारी हो तो परिवार में रेगुलर दवाएं लेनी पड़ती है उन्हें भी हमारी सरकार योजनाओं से बहुत बच्छत करवा रही है पहले इन लोगों को मार्केट में अधिक किमत पर दवा खरीदी पड़ती थी उन्हें सिंता से उबारने के लिए हमने जन अउसरजी केंद्र पर सत्ती दवाई दिने का शुरू किया इन स्टोर की वज़े से गरीब और मद्यमबर के करीब बीस हजार करोर रुपय की बच्छत हुई है गरीब के लिए सम्वेदन सिल सरकार मद्यमबर के लिए सम्वेदन सिल सरकार एक के बाद हो कदम उशाती है ताकि सामान नागरी के जेब पर बोज नव बढ़े भाई और बेनों यहां गुजरात के विकास के लिए सवराश्ट के विकास के लिए भी हमारी सरकार पुरी सम्मेजन सिल्टा से काम कर रही है गुजरात से बहतर सवराश्ट से बहतर एक कौन जानता है कि पानी का कि कमी का मड़लब क्या होता है सवनी योजना से पहले क्या स्थिती थी और सवनी योजना के बात क्या बढ़लाव आया है यह में सवराश्ट में दिख्ता है सवराश्ट में दर्जनों मान हजारों चेकडेम आज पानी के स्त्रोथ बन चुके हैं हर घर जल योजना के तहर गुजनात के करोडों परिवारों उनको आज नल से जल मिलने लगा है साथियों यही सूसाथन का मोडल है जो देश में बीते नव वर्षों में एक ते बाद एक कदम उठा करके जन सामाने की सेवा करके उसकी आवश्यक्ताओं को पूरी करके हमने इस मोडल को सिद्ध किया है ऐसा सूसाथन जिसमें समाच के हर वर्ग हर परिवार की जरुतों उसकी आकांग्छाओं को ध्यान में रखा जा रहा है यही विक्सित भारत के निर्मान का हमारा रास्ता है इसी रास्ते पर चलते हुए हमें अमरित काल के संकल्पों को सिद्ध कर रहा है राजकोर्ट से इतनी बड़ी संग्या में आपका आना आप सभी को नए अइरपोर्ट मिलना वो भी आंतर अश्टे अइरपोर्ट मिलना और दूसरे भी अनेख प्रोजेश का हाँ में जराना मेरे सवराश के लोगों को मेरे गुज्राथ के राजकोट के लोगों को मिले मैं इन सभी के लिए आपको बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत-बहुत शुपकामनाय देता हूँ और बुपेंद्र भाई के सरकार आपके आशा हकांग्षाओं को पूरा करने में कोई कमी नहीं कर रहने देगी ये मेरा पूरा विश्वास है फिर एक बार ये स्वागत सम्मान के करता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद के आवो माननिय प्रधानमंत्री श्रीनों अनेक भेट आपा बदर मध्यवर्गना छोती वदारे लोकोंने रेरा कानूंधी आजे लाखो लोकोंने राब मड़ी रहयो छे नरेंद्र मोधी ये राजकोट पहुंची गया छे त्यार बाद तेमने भाशन करियो छे गुजरातना प्रतम ग्रिनफिल्ड हिरासर आंतराश्वी एरपोर्ट पर त सही होतू अने त्यार बाद बड़ा प्रताने भाशन करियो हतू संबोधन करियो हतू पहली बार हिरासर आएरपोर्ट पर स्पागेत करवा मा आभियो छे हिरासर आएरपोर्ट ना परिशन नरेंद्र मोधी निरिक्षन करियो हतू बाद मा हिरासर आएरपोर्ट नो पहुंचे आता राजकोट अने सहुराजना नेताउत बारा नरिंद्र मोदी नुँ विविद मोमेंट आपी ने सन्मान कर्वामा आवियोतू बाद मा तेमने केकेवी चोक पर फ्लावर ब्रीज साही ते सहुराजना बेजार तेतरिस करोडना कामोंनू लोकारपन करियो हतू पहला लोको बैंक बाटे लांबी लाइन लगावता हता है मिललकास ना लोको पासे गर होए तेवी पहलानी सरकार ने चिनता नहोती परन्तु अमें गरिव लोकोंनू सपनू साकार करियो छे अडार लाख आवक दरावता लोकोंने पन मदद करी छे गुजरात मा साइट हजार परिवारे केंद्र सरकार नी योजनानों लाब लिदो छे अने कोई काईदा कानून नहोता पन अमारी सरकारे रहरा कानून बनावे हो जनाथी लाखो रूपिया लुन्ट थिबाती लोकों बचे छे प्रस्ट अजाराने परिवार वाद वालाओने पोता नी जमातनू नाम बदली ना क्यूचे परनतु तेनों इरादो आजे पन एज छे साथे ज तेमने डेटा बैलंस ने लेने पन वाद करी छोए के पहलाना जमनम मां एक जिवी डेटा माटे 300 रूपिया चुकावा पड़ता था जिवरे अत्यारे 20 जिवी डेटा माटे 600 ती 700 रूपिया नू भीला आवे छोए लेके डेटा पन तेमने सस्तों करे छोए झाल